बोली परम पूज्य आदि सन्मति रत्न उदारमना आचार्य भगवान श्री सुनील सागर जी गुरुदेव की जय। अभीक्ष्ण ज्ञानोपयोगी प्राकृताचार्य अभिनव कुंद कुंद अर्वाचीन नेमीचंद सिद्धांत चक्रवर्ती, त्रिभाषा कवि उदारमना, ऐसे अनेक उपाधियाँ जैसे सिद्धांत पारंगत, त्रिभाषा कवि, प्राकृत ज्ञान के श्री संयम भूषण, अभिनव कुंद कुंद, वर्तमान के वर्धमान, राष्ट्र गौरव, राष्ट्र संत, ऐसे अनेक उपाधियों से जिन जो अलंकृत है, ऐसे आचार्य भगवान श्री सुनील सागर जी गुरुदेव जो इन उपाधियों में भी अलिप्त नहीं, इन उपाधियों से भी अलिप्त रहते हैं, इसमें लिप्त नहीं होते हैं, निस्पृह संत है। राजस्थान के गृह मंत्री जो गुलाब चंद जी कटारिया है, उन्होंने चर्या चक्रवर्ती ऐसी एक उपाधि उन्हें प्रदान की, पर उन उस उपाधि में भी जब स्टेज पर वो उपाधि लेकर गए तो आचार्य भगवान बस मौन मुद्रा में और आंखें बंद करते हुए स्मित हास्य करते रहे और कहा कि इन उपाधियों से मुझे क्या, ये लौकिक उपाधियाँ तो सब बेकार की है। और जैसे राष्ट्र संत ये उपाधि भी अशोक गहलोत जो सागवाड़ा में प्रदान की गई थी, ये उपाधि जो राज, राजस्थान के मुख्यमंत्री है उनके द्वारा राष्ट्र संत यह उपाधि उन्हें प्रदान की गई, फिर भी उसमें भी वो मौन रहे और कुछ भी नहीं कहा। राष्ट्र गौरव यह जो उपाधि है जो विजय रूपानी, राज गांधीनगर गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपानी ने यह उपाधि उनको प्रदान की थी। तो इन मंत्रियों द्वारा, बड़े-बड़े मंत्रियों द्वारा भी उनको उपाधि दी गई, पर वे उसमें भी मौन शांत और कहा कि ये उपाधियों से मुझे क्या, क्योंकि जो सबसे बड़ी उपाधि है निर्ग्रंथ मुनि, ये उपाधि मैं मुझे मेरे गुरु ने दी है, बस उसी को मुझे आगे बढ़ाना है। हे गुरुदेव, आप तो महाग्रंथ धौला हो जिसका कोई अर्थ नहीं कर पाया आज तक, और हम भी आज तक उसका अर्थ नहीं समझ पाए। हे गुरुदेव, आप महाग्रंथ धौला हो जिसका अर्थ बहुत लोगों ने लगाया, पर मूल अर्थ क्या है उसका अब तक किसी को समझ में नहीं आया। ऐसे राष्ट्र गौरव आचार्य भगवान श्री सुनील सागर गुरुदेव के चरणों में 25वें संयम रजत महोत्सव के अवसर पर त्रय भक्तिपूर्वक विनयांजलि प्रस्तुत करते हुए नमोस्तु करते हैं। नमोस्तु गुरुदेव, नमो।